हलो फ्रेंट्स वेलकम यू ओल इन आवर यूटूब चैनल नामतेव अकेडमी स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल नामतेव अकेडमी में तो आज के इस वीडियो में जैसा कि हम देख रहे हैं कि हम बात करेंगे क्लासिकल और फोगडांसे इनके बारे में तो द एफल लेटर कहुंड है वीडियों में हम बात करेंगे और और से उसीघायां यह समयटेश चाहिएं यह जो कि कि तो फोग डान्स है इन में अंतर क्या है ठीक है यह देख लेते हैं थोड़ा सा तो गाइस बात करते हैं क्लासिकल डान्स की बात करते हैं सबसे पहले तो क्लासिकल डान्स की यहां बात करें तो क्लासिकल डान्स है यह तीन सब्दों से मिलकर बनावा है और वह तीन सब्द कौ कर लिजेगा इनको यह यह तीन सब्थ हैं इनसे मिलकर यह क्लासिकल डांज बना है किसकी से नात्या निर्थ और निर्थ ठीक है अब देखो यह इनका मतलब क्या होता है बात करतेगा इस नात्या की बात करते तो नात्या का मतलब होता है इसका मतलब होता है इसका मतलब होता ह वहीं कि बीना कई बीना किसी एक्षप्रेशन के फिर नत्य न pee कि बात करें तो निर्ते में क्या होता है देखो उरती नत्य और निर्ते है कि इसमें इसमें जुorkते है इसमें ड्रामा भी होता है तो इसमें बड़ी expression भी होते हैं इसमें सारी चीज़े इसमें होती है अग जब यह तीनों चीज़ें मिल जाती है तो बन जाता है तो बंजाता है Classical dance ये तो हो गया Classical dance का अब यहां बात करतें गाई क्लासिकल डांस कि देखो एक चीज़ माँ बताना जतांगी कि प्लिए कि कला्सिकल कप्रश्व की सूल में टास्थ के और शांति को एगानouth में कह मतलब कि इप सब्सक्राइब, कह नहीं है। । अब चलते हैं को से पॉप टांस अगें पंप्लिए इस व्य प्लिए न्हीं जरता है और एसमें ना तो जादा ट्रेनिंग जरत वहते हैं जादा मेकप और जवहते हैं और यह कुछी के अवसरट पर यह किया जा सकता है तो यह तो हमने इनके भीच में डिफ्रेस देख लिया अब हम थोड़ा से यह देख़ लेते हैं namka लेते कि दांस क्या क्या उसके बाद क्यूस क्या चलते हैं तो डेके डांस की बात करें तो सबसे पहले था हुम बात करते कि दांस है इसकी एक famous भुक है जोकि एक्जम में पूझे जने के पूरे उस बुक की बात करें तो मैं यह लिख देरी हूं देखें नाट अधी पिर रिखें दॉसकंड कंट करते हैं तो यह नांब्टे सास्त्र करके से सथिते रखेंद वह जो है इसके बहुत ऑथर चांधे औधे भात मुंहन सोस्न आप करते हैं. spieltmanship दान्स है नोर्मली एक्सप्रेशन है और जह उनको बोडी के थटू बोड़ी के थुए MP% उनको एक्सप्रेस किया जाता है हुँ हता है और था बात करें तो डान्स को पुराने समय में कारियों को यहिए जाता लेकिन अभी modern society के बात करें, तो modern society में जो dance किया जाता है, वो entertainment के लिए किया जाता है, तो यह सारी चीज़ हमने देख लिए, अब बढ़ते हैं, क्यूसन्स के बात करते हैं, तो क्यूसन्स के हम बात करते हैं, सबसे पहले हमने लिया कि कुछी पूरी है, यह कौन से state का dance है, अब बात करते हैं कुछी पूरी की, तो देखो एक चीज में बताना चाहूंगी, कि जो classical dance है, वो art classical dance है, ठीके, अब वो art classical dance कौन से हैं, एक एक करके हम discuss कर लेंगे, पहले मैं नाम बता दे रहे हूं, देखे, कुछी पूरी हो गया, भरत्मनाट्यम, कथक, उसके बाद कथ धकली, मुईनी अटम, मनिपूरी, उडिसी, और सात्रिया, ठीके, यह art classical dance है, अब इनको एक एक करके यहां पर देख लेंगे, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कुछी पूरी की, तो कुछी पूरी है classical dance है, और यह कौन से state का है, तो यह है आंधर प्रदेश का है, तो यह आ बात करते हैं ठीके, भरतनाटे मिंना टैम के बात करते हैं यह हैं यह है Tamil Nadu का, कि को से state का है बरतनाटे मिन तमिल-Nadu का अब यह बात करते हैं का बएतर जाय French Accra हन्हें स mañana 마음에 को भी एंच ए रहा तो यह एच एयर इसका मतलब होता है इसका मतलब होता है इ Gel इंनों की एक स्प्रेशंस टिती है यह ओंगया अब नेक्स्ट यहां देखो यहां तो यहां तो लिए ख़र की मतलब करता है तुर्ष कालतों क्या होता है रग होता है थीक यहां रहा है कि मुझिक फिर अ रहे हैं यह हो दिक सब्सक्राइब करना ता काली समस्ब्स रिधं गर और temperature काल मतलब होता है नृत क्या होता है टो इस Between इन से मिलकर ये तीन चीज़ें भाव, भाव हो गया, भाव के बाद राग हो गया और ताल हो गया इन तीन चीजों से मिलकर ये नर्त बनाए कौन सा भर्त नाटेम ठीक है जिसकी तस्वीर आप यहां देख सकते हैं और गाइस बात करते देखें भर्त नाटेम के अगर बात करें तो भरतना अटम जो डांस होता है इसमें जादा तर जो हाथों के एक्सप्रेशन ने यह भौँ ज़्यादा जरूरी होता है ठीक है तो यह चीज़े हमने देख लिए और यह इस टाइप का यह होता है फिर नेक्स्ट यहां देखते हैं तो देखें नेक्स्ट की यहां बात करें तो मुहिनी एक्टम और जो कथकली डांस है यह कौन से स्टेट का है तो देखें मुहिनी एक्टम और जो कथकली की बात करते हैं तो यह है केरल का कहा है केरला का है अब देखें यहां पर आप देख सकते मुहिनी एक्टम की बात करें तो यह है मुहिनी एक्टम अब मुहिन इसके दुआरा ही यह किया जाता है और जो मोहिनी अटम की बात करें तो इसमें क्या सबसे ज़्यादा जरूरी जो इसमें होता है वह होता है फेस एक्सप्रेशन इसमें बहुत ज़्यादा जरूरी होता है खतक कली की बात करें तो ये है कतक कली क्या है कतक कली अब ये इस तरह का होता है कतक कली अब कतक कली की बात करें तो बहुत इंपोर्टेंट है गाइस कतक कली में सबसे ज़्यादा तो इसका जुर्री होता है इसका मेकप मेकप और जो कॉस्ट्यूम होता है वो सबसे एप양 आप दो सब्सक्राइब खाल खाल से झाले से नुछ से इसां इंट के सेया आप मैंने पिर BIG स्थाइब आप इंटिकेट करते हैं क् allein ऐस जो whereby इंटिकेट करते से ऊच्चे चाहिए इंटिकेट करता है यह इंडिकेट करता कि यह बत करता है फिलीlden को इंडिकेट करता है विलन के रूप को तो इस आम ने देख लिए हैं अब यहां हम बात कर लेते हैं देखो इसी तरह से ज़्यादा कुछ पूछा जाएगा कि मोहिनी एकन्टका आफ्षister देना होगा के राज्य का कौनसे राज्य काश सुपनktion करें स्टेट के बात करें तो ढम बात करें तो यही नोर्थ और नोर्थ इंडिया में भी जातर है यूपी का ठीक है यूपी का है ये और देखो कथक में क्या होता है कथक में जादा तर जो main important चीज है ना कथक में वो है गुंगरू ठीक है यानि कि बिना गुंगरू के कथक जो नरत है कथक डान से वो नहीं किया जाता और इसमें क्या ह कॉस्टियूम के इतना पहना है इतना है अब यहां हम बात कर लेते हैं देखो यह मैंने यहां पर दांस के नाम लिए तो वही दिए जो बारी बारी पूछे गए तो यहीं पूछा कि माधवी मुद्गल की टो यहीं सब्सक्राइब के लिए इसके लिए इसके वात करते कि भरता नाट्याम दांसille है। तो यह आप तस्वीर देख सकते हैं Ţो आप देखो इस टाइप के Q writer सकते हैं इस टाइप के लिए तो यह ओडते हैं नेक्स्टे हैं आप करते हैं देखो यामिनी कृष् journey पेख सकते हैं ये कौन से dance के लिए famous है तो ये है भर्त नाट्यम के लिए और भर्त नाट्यम कैसा क्या dance होता है वो मैं अल्रेडी बता चुकी हूँ तो ये आप तस्वीर देख सकते है यामिनी कृष्णा मूर्ती की जो कि भर्त नाट्यम नर्त करते हुए इनकी तस्वीर है नेक्स्ट यहां देखते हैं तो नेक्स्ट क्यूशन यहां लिया गया है कि जो ये सोनल मान सिंग है ये कौन से dance के लिए famous है तो सोनल मान सिंग के बात करें तो ये मनी पूरी dance है इसके लिए famous है अभी हां बात कर लेते हैं गाइस मनी पूरी dance की तो आपसे एक्जाम में क्यू बात करें तो वह कुछ इस प्रकार का होता है देखिए आप फोटोस में देख सकते हैं एक्चुली क्या होता है जो मनी पूरी डांस है इसमें क्रेशन और गोप्यों की जो रासलीला है ना उस पे बेस होता है यह देखिए यह आप देख सकते हैं तस्वीरों में यह है क्रेश आज़ी का जब बहुत को एक एक सν भी तो इस लियुजव कि एक करना, फन्म में और सोच लकटव से के कुछार करें तो सबात करते हैं भी लुट कि ऋपया को पाले सोगेकं और आज़ी कौन सी इस्टेट के लिए फेमस है तो यिस फेमस के लिए ठीक है नेक्स्ट यह बात करते हैं भांगडा की बात करते हैं तो भांगडा डांस है यह कौन से स्टेट का डांस है तो कैसे फोक डांस है और यह है पंजाब का अब बात करते हैं भांगडा डांस की तो देखो भांगडा डांस है वह मेल परसंस के लिए होता है और बात करते गीदा डान्स की, अगर गीदा डान्स की बात करें, तो गीदा डान्स जो है, ये भी कहा का है, ये है, पंजाब का है, लेकिन ये होते है, वुमेंस के लिए गीदा होते है, और मैंस के लिए क्या होते है, मैंस के लिए होते है, भांगडा, नेक्स्ट यहां देखते हैं, ये क कांथूं बेंबू डान्स की बात करें तो यह मेजोरम का डान्स है कौन से स्टैट का यह राउंफ की बात की गई जो इन में इस फ़से स्टैट का है तो सम्ड़ल का बात की जाए तो यह है जम्मू कस्मेर का कहा है जम्मू कस्मेर का नेक्स्ट यहां बात की गई है नाती डांस की बात की गई है तो जो यह नाती डांस है यह कौन से इस्टेट का फेमस डांस है तो देखें नाती डांस है फुक डांस है और यह है हिमाचल प्रदेश का फेमस एक्जाम में बिल्कुल पूछा जा सकता है कि जो नाती डांस है वो कौन से इस्टेट का डांस है तो यह हिमाचर प्रदेश का अब देखिए यह जो है यह वाला भूत ही जादा इंपर्टेंट है बहुत बारे एक्जाम में पूछा गया है तो यह तो ऊसाम का डांस है ज्टेट है तो क fumetzt आज़ी नेक्स्टीनि भूट कर लेते हैं राजस्तान के जू दान्स की बात कर लिए तो बूट सारे दंस हैं में तरकी सबस्क्राइब ज्यूटिं अध्रशनymphसरी नियुक्त सफने मट के बोसे नियुक्तनि लियुक्तनि दम्सक्राइब थो यह फिजन овой फ्यार वह जो को पता ही है कि घूमर है वो राजस्तान का प्रसित डांस है तो यह सुईसीनी इंपोर्टेंट है तो घ्यान दीजेगा सुईसीनी जूमर ख्याल और कालबेलिया और गूमर है यह राजस्तान के प्रसित डांस है नेक्स्ट हैं बात करी गई है कि थोरा और कजरी की आम बात कर करी गई है कर्मा चत्रा चो और नत्या तो यह πिर के फिमस अ किसके वियर निजेगा यह उसक्ताई आप ऐसे जयुक्षों देखें जोड़ेस्त बातरी ऑद तो एकजयम exam में पूछ लिया जाए छाउ ठीक है छाउ पूछ लिया जाए देखो थोड़े थोड़े यंतर है छाउ है ये तो भियार का है और अगर चाउ पूछ लिया जाए तो छाउ जो famous folk dance है कहा है? West Bengal का यानि कि पशे बेंगाल का तो इन दोनों में confusion ना हो इसलिए मैंने दोनों चीजे clear कर दिये नेक्स्टियां देख लेते हैं नेक्स्टियां कह रहा है कि कली अटम और यह है कोई कोटे कली तो देखो एक चीज का ध्यान देखेगा जिन डांस के लास्क में अटम आ रहा है या फिर कली आ रही है यह थोड़ा सा याद करने का बता रही हूं बाकी कुछ नहीं है तो ऐसा कुछ नहीं कि अपने को तरीके या दोने चाहिए ताकि आपके दिमाग में सेट हो ज करने अचे तो अचे हूं दिमाग मेदन को सु लिजुत क करने में यह कुछ रही है लूग हो मैद्धप्रदेश इहां लूद्ध मेदन कुछ नालिए हम दो कुछ थार चर्екा की लिए व्यस्ट बैंगोल का फमस लिए नेक्स्तून ऐसने मिइधर निचली देंट कर 옷 सबस् Скodius का हरियान के हम बात के देखें। और जो गर्बन रत्धे हैं यह को मैं भी सबस्क्राइबू बनागे करते हैं बिर्जु महाराज की बहुत इंपोर्टेंट है गाइस बिर्जु महाराज की बात करें तो यह बहुत फेमस डांसर है और यह कौन से डांस के लिए फेमस है तो बिर्जु महाराज की बात की जाए तो यह फेमस डांसर है किसके कथक के ठीक है अब हम बात कर लेते हैं कि देखो यहां पर दिया गया है सात्रिया अग यह सात्रिया की बात करें तो गैस सात्रिया है जो सात्रिया यह भी क्या है क्लासिकल डांस है और जो यह सात्रिया क्लासिकल डांस है यह कौन से स्टेट का है तो गैस यह है आसाम का अगर आसाम के फोग डांस की बात करें तो आ यहां पर थोड़ा इंपोर्टेंट बन जाता है तो गैस तमासा और लावनी डांस की बात कर लेते हैं तो जो तमासा और लावनी फोक डांस है यह है महारास्ट के important महारास्ट के famous dance है ठीक है महारास्ट के next यहां बात करते है मनीपूर का तो मनीपूर का मैंने बता चुकी हूँ already जो classical dance है photos में मैंने बताया था किस प्रकार का होता है तो जो यह मनीपूरी dance है classical dance है मनीपूरी तो जो यह मनीपूरी classical dance है कौन से स्टेट का है तो गैस यह मनीपूर का है और यह किस टाइप का होता है इसकी फोटो मैंने उपर दिखा दिये है यह एक्चुली जो मनीपूर की बात करें तो यह मैंने बताया था कि मनीपूर यह जो डांस है यह किस को किस पर बेस होता है तो यह उता क्रेशन और गोप बात करलेए मांडू की बात करते दो कौनसी इस्टेट मांडूध का लिए मांडू acid e favose यह है गोव का नेक्स्ट यह बात करते हैं सामबा डांस की तो देखें यह एक अलग इंडिया का नहीं है दूसरी कंट्री का है लेकिन इंपोर्टेंट है इसलिए मैंने यहां पर लिया है तो सामबा डांस अगर आ जाए तो सामबा डांस है वह कौन सी कंट्री का फेमिस डां तो इतना important नहीं है बट फिर भी देख लेते हैं कि जो यह कागत डांस है यह है सिक्किम का कहा है सिक्किम का अब यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या किया है क्यूशन पूछा गया है कि which of the following four dance is performed by women in Punjab मैंने बता है था कि पंजाब में जो गीदा डांस और जो खोचा डांस है यह है women's के लिए guys बात करते हैं तो men's के लिए है भांगडा ठीक है भांगडा तो men's के लिए हो गया और जो गीदा और घोचा है यह women's के लिए होता है नेक्स्ट यहां हम बात करते हैं कि which dance associate with the personality रुक्मनी देवी ठीक है अब रुक्मनी देवी के बात करें तो यह भी इंपोर्टेंट है यहां पर देखो dancers जो मैंने लिए वही लिए जो बार-बार एक्जाम में रिपीट हुए है तो बाकि टैंशन लेने के जोर्ट नहीं है तो बस यह इतने से कर जाओगे तो आपके डेफिनेट्ली इस वीडियो से डांस का कोई भी क्यूशन आता है तो इस वीडियो से बार नहीं पड़ेगा डेफिनेट्ली इस वीडियो से पड़ेगा ही पड़ेगा तो देखें यहाँ पे जो रुकमनी देवी के बात करें तो रुकमनी देवी अरुन डाले है यह इनका जो संबंद है वो है भरतनाट्यम से यह भरतनाट्यम के डांसर है बहुत फेमस डांसर है नेक्स्ट यहाँ बात करते हैं और यहां पर जो देखो क्या कह रहा है कि जो यह सिद्धा क्या है सिदेंद्र योगी की यहां बात हुए तो सिदेंद्र योगी है यह किस डांस के लिए फेमस हैं तो यह प्रसित हैं कुचिपूरी डांस के लिए कौन सिदेंद्र योगी तो सिदेंद्र योगी कोई भी छूट न पाएári इसलिए मैंने क्या किया कि है कि सारे स्टेट्स के थे अहां पर कर से गप्लाओ करें वह है और कोंड रहे सास्त्रिय सरे अान्सक्राय थे यह classical dance है famous classical dance है कहां का आसाम का नेक्स्ट हम बात करते है autumn थुलाल की बात करते है जो देखे autumn मैंने बताया था कि last में अट्टम आ जाये या कुछ भी आ जाये तो वह होगा केरलाका तो देखो यहां पर आप देख सकते हैं क्या है autumn थुलाल तो यह है केरलाका अब next यहां भरतनाट्यम किसका है यह बरतनाट्यम classical dance है किसका है तमिल्नाडु का कुछी पूरी के बात करें तो यह भी classical dance है कहां का है अंद्रप्रदेश का next यह बात करते है इंपोर्टेंट है यह कि यक्स गाम जो नरत्यं यह फोक डान्स है और कहां का है करनाटक का next यह देखते भं भांगडा भांगडा डांस के बात करें तो यह मैंस के लिए है और कहा का डांस है यह प्रसिद डांस है पंजाब का नेक्स्ट हैं बात करते हैं तमासा की बात करें तो इंपोर्टन डांस है और कहा का है महारास्ट का है अब हम बात करते हैं कोली की तो कोली डांस है यह भी फ जैसे हमें सब्सक्राबन करते हैं जैवे भी यार और बात करने लोह करें। की बात करें तो यह मेगाल्य का फोक डांस है तो यह बात करते हैं तो राजस्तान का लेकिन यह एक्जाम में इतना ज्यादा चांस नहीं इसकी पूछे जाने की क्योंकि नॉर्मली सब को पता होता है तो एक्जाम इन जो वह थोड़ आचा हाड़ देगा तो जो राजस्तान का सुई सीनी लांसे वह इंपोर्टिट बन जाता है तो लेकिन देखो काल बीलिया नॉर्मली इंपोर्टेंट क्यों है इंपोर्टेंट क्योंकि ये युनेस्को की वर्ड हैल्टेज साइट है उसमें ये सामिल है next यहां देखो अब मैंने यहां बताया था कुद्धि अत्व फिर्म म् हो गया तो यहां पर यहां पर यहां पर सामिल है अब हैं ज़के बात करते हैं कोटम की बात करते तो तोतबी यहां पर ठोड़ा इस नहीं डेख लिए तो आज की वीडियो में इतना ही तो गैस वीडियो पसंद आया हो तो लैक जरूर कीजिए और जीतना उस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए जो भी ट्रणूड की तैयारी तो देखि तो उसके लिए हमने टेलेग्राम गृप का जो लिंक है वो अमने नीचे description वीडियो के नीचे description box में दे रख आ है तो वहाँ से आप हमें टेलेग्राम गृप पे जोइन कर सकते हैं और हर वीडियो उसकी pdf फाईल वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते है थैंक यू पर वाचिंग इस वीडियो